बुद्ध के जन्म के बाद एक भविश्य वक्ता ने राजा सुद्धोधन से कहा था कि यह बालक चक्रवर्ती सम्राट बनेगा लेकिन यदि वैराग्य भाव उत्पन्न हो गया तो इसे बुद्ध होने से कोई नहीं रोक सकता और इसकी ख्याती समूचे संसार में अनंतकाल तक कायम रहेगी राजा सुद्धोधन सिध्धार्थ को चक्रवर्ती सम्राट बनते देखना चाहते थे इसलिए उन्होंने सिध्धार्थ के आसपास भोग विलास का भरपूर प्रबंध कर दिया ताकि किसी भी प्रकार से बुद्ध के मन में वैराग्य उत्पन्न नहो बस यही गलती राजा सुद्धोधन ने कर दी और सिध्धार्थ के मन में वैराग्य उत्पन्न हो गया नमो बुद्धाए